हेलो 42, अभिवादन आपका xzimer के इस नए वीडियो एपिसोड में। अन्य रोगों की तरह बुखार में भी सही खान पान का चुनाव आपको इस बीमारी से जल्द ही छुटकारा दिला सकता है। और आज के इस वीडियो से आप जानेंगे कि बुखार में क्या खाना चाहिए, बुखार के लिए कुछ घरेलू उपाय, कौन सी चीजों से परहेज करें व बुखार में किन बातों का रखें ख्याल। इसके अलावा और भी बहुत कुछ है आज आपके लिए इस वीडियो में। दुनिया में सबसे ज्यादा पाई जाने वाली बीमारी बुखार ही है, जो कभी भी किसी को भी किसी मौसम में हो सकती है। शरीर का तापमान जब 98.4 डिग्री फ़ारेनहाइट या 38.6 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक हो जाए तो समझें कि बुखार हो गया है। आयुर्वेद में बुखार को स्वतंत्र रोग के रूप में तथा अन्य रोगों के साइड इफेक्ट के रूप में होने वाला रोग माना जाता है, जबकि एलोपैथी में इसे अन्य रोगों का लक्षण मात्र मानते हैं। और बुखार के कारण हो सकते हैं कीटाणुओं का संक्रमण या अधिक गर्मी या सर्दी में रहने से भी बुखार हो जाता है। बुखार के लक्षणों में शरीर में गर्मी बढ़ना, शरीर का टूटना, सर दर्द, घबराहट, उल्टी, जी मचलाना, खाने की इच्छा ना होना, चलने पर चक्कर आना, नींद ना आना, मुंह का स्वाद बिगड़ना, हृदय की धड़कन बढ़ना और नींद में बड़बड़ाना आदि इसके लक्षण हो सकते हैं। और आइए अब जानते हैं कि बुखार में कौन सी चीजें खानी चाहिए। तो बुखार की शुरुआत में दो दिन का बिना ठोस आहार के उपवास रखें और तरल चीजों का ही सेवन करें। पालक और टमाटर का सूप, हरी साग सब्जियां, सोयाबीन का सूप, खिचड़ी, मुनक्का, दलिया, ओट्स, पोहा, मूंग की दाल का पानी आदि का सेवन करना चाहिए। बुखार में उबली सब्जियों का सूप बहुत फायदेमंद होता है। ताजा उबली हुई सब्जियां, सब्जियों का सूप और सलाद भी बुखार की स्थिति में सही भोजन होता है। इसके अलावा इलेक्ट्रोलाइट्स भी बुखार में फायदेमंद हैं। इलेक्ट्रोलाइट जो कि बाजार में आसानी से मिलते हैं, शरीर को तरल पदार्थ देने का अच्छा विकल्प है। यह शरीर को जरूरी पोषण और शरीर को रोगों से लड़ने की ताकत देते हैं। बुखार में चिकन का सूप भी बहुत फायदेमंद है, अगर आप मांसाहारी हैं तो। ठोस आहार के बिना चिकन का सूप शरीर को भरपूर पोषण देता है। इसके अलावा आप उबले हुए आलू में काली मिर्च डालकर भी खा सकते हैं। बुखार उतरने पर डबल रोटी, गेहूं की रोटी, दूध, साबूदाना की खिचड़ी या खीर खाएं। और फलों में आलू बुखारा, चीकू, चकोतरा, अंगूर, पपीता, अनार, सेब, संतरा आदि का सेवन करना चाहिए। बुखार में हुई कमजोरी को दूर करने के लिए ग्लूकोज, सुक्रोज, लैक्टोज पानी में मिलाकर पिएं। इसके अतिरिक्त आप कच्चे नारियल का पानी भी पी सकते हैं। और जब भी आपको प्यास लगे तो उबाल के ठंडा किया गया पानी बार-बार पिएं। और बुखार में ठंड लगे तो गर्म पानी में, और गर्मी या जलन महसूस हो तो गर्म किए ठंडे पानी में नींबू का रस और थोड़ा सा सेंधा नमक डालकर बार-बार पिएं।
इसके अलावा बुखार की कमजोरी में पानी में शहद मिलाकर भी पिया जा सकता है। गर्मी, थकान या मेहनत के कारण हुए बुखार में अनानास के रस में शहद डालकर पीने से भी काफी फायदा होगा। पपीते के पत्तों का काढ़ा भी बुखार को उतार देता है। यदि बुखार गर्मी और लू लगने से हुआ है और कफ या खांसी नहीं है तो दही का प्रयोग भी लाभकारी होता है। कई अध्ययनों में यह पाया गया है कि प्रोबायोटिक के धनी पदार्थ बुखार में कमी लाते हैं। दही में प्रोबायोटिक्स होते हैं, लिहाजा दही का सेवन करना फायदेमंद होता है। बाजार से दही खरीद रहे हैं तो दही लाइव बैक्टीरिया कल्चर युक्त होना चाहिए और हमेशा लो फैट दही ही खरीदें। यदि आपको कफ यानी खांसी है तो बुखार में केले का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि केले की तासीर ठंडी होती है। बुखार में आप शहद और नींबू की चाय का भी सेवन कर सकते हैं। यह पेय बहुत काम का है। हर्बल चाय का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। चाय में अदरक डालने से इसका लाभ और भी बढ़ जाता है। बुखार में पानी के साथ साथ अन्य स्वास्थ्यवर्धक पेय पदार्थों का ज्यादा से ज्यादा सेवन करना चाहिए। इसके लिए आप पाँच छह ग्राम अदरक का रस इतनी ही मात्रा में शहद मिलाकर चाटें। बुखार में यह काफी फायदेमंद होता है। इसके अलावा आप जीरा और तुलसी का भी सेवन कर सकते हैं। एक चम्मच जीरे के दाने को लें, चार पांच तुलसी की पत्तियां इसके साथ मिलाएं। इन दोनों को एक गिलास पानी में मिलाकर इस पानी को कुछ मिनट तक उबलने दें। इसके बाद इस मिश्रण की एक चम्मच मात्रा दिन में दो से तीन बार लें। इसके अलावा आप तुलसी की दस बारह पत्तियां और आठ नौ काली मिर्च लेकर एक कप में पानी में डालकर उबाल सकते हैं। उबालने के बाद इस मिश्रण को पी जाएं। बुखार में यह बहुत ही फायदेमंद होता है। इसके अतिरिक्त आप पिसे हुए जीरे की आधा चम्मच मात्रा में थोड़ा सा गुड़ मिलाकर सुबह शाम सेवन करें। यह भी बुखार में काफी लाभकारी होता है। ताजा फलों का रस भी बुखार में बहुत उपयोगी है। बुखार में हमेशा ताजा फलों का रस फायदा करता है। ऐसी स्थिति में फलों का डब्बा बंद जूस नहीं पीना चाहिए। हर हाल में ताजा फलों का रस ही लेना चाहिए। फलों का रस शरीर के रोग प्रतिरोधक तंत्र को मजबूत करने का काम करता है। अगर बुखार के साथ पेट में गड़बड़ नहीं है तो संतरे का जूस भी बढ़िया रहेगा। बुखार में कम मलाई वाला दूध भी जरूर लें, क्योंकि इससे शरीर को प्रोटीन मिलेगा जो रोग प्रतिरोधक तंत्र को मजबूत करेगा। अन्य पदार्थों से भी हमें प्रोटीन मिल सकता है, जैसे कि अंडा और चिकन, लेकिन ये ठोस पदार्थ बुखार की स्थिति में पेट के लिए ठीक नहीं रहते, इसलिए अधिक तरल पदार्थ होने के नाते दूध ठीक रहता है। और प्रतिरोधक तंत्र को कैसे मजबूत कर सकते हैं, इसके बारे में आप हमारा पिछला वीडियो भी देख सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध है। इसके अतिरिक्त आप गर्म दूध के ग्लास में थोड़े बादाम व नट्स को भी पीसकर मिला सकते हैं।
एक ग्लास दूध में एक चम्मच शहद या थोड़ा सा केसर पाउडर मिलाकर भी सेवन करना बुखार में काफी लाभकारी रहता है। फलों का रस, गन्ने का रस, मकई यानी स्वीट कॉर्न जूस भी थोड़ा थोड़ा कर बार बार पिएं। इसके अलावा आप तुलसी के छह सात पत्ते लें और करीब इतने ही दाने काली मिर्च मिलाकर दो पत्ते पीतल के लें और एक छोटी गांठ सौंठ भी ले लें। सभी को एक कप पानी में डालकर उबालें। जब पानी आधा रह जाए तो उसमें मिश्री मिलाएं और सुबह शाम खाली पेट इसका सेवन करें। एक हफ्ते तक ऐसा करना बुखार में काफी फायदेमंद होता है। और आइए अब जानते हैं कुछ अन्य घरेलू उपाय जो बुखार में काफी फायदेमंद होते हैं। जैसे 100 ग्राम नीम की छाल को कूट कर बारीक कर लें। इसमें आधा लीटर पानी डालकर उबालें। पानी को 100 ग्राम रहने तक उबाल लें। इसके बाद इस पानी का सेवन सुबह शाम करें। इससे बुखार में बहुत फायदा मिलेगा। और आइए अब जानते हैं कि बुखार में कौन सी चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए। यदि आपको बुखार है तो भारी, गरिष्ठ, तले हुए, मिर्च मसालेदार भोजन से परहेज करें। बुखार में दूध से बनी हुई मिठाइयाँ और रेशा युक्त आहार न खाएं। खट्टे फलों का सेवन करने से भी परहेज रखें। बुखार में जल्दी ताकत लाने के चक्कर में अधिक घी, मक्खन, मांस, गरिष्ठ पदार्थ का सेवन नहीं करना चाहिए। चाय, कॉफी, शराब, कोल्ड ड्रिंक से भी आपको परहेज रखना चाहिए। इसके अलावा रेड मीट या अन्य मीट बिल्कुल ना खाएं। इसे आपका पेट हजम नहीं कर पाएगा और बुखार में आपको और ज्यादा परेशानी उत्पन्न हो जाएगी। बुखार में जंक फूड जैसे डिब्बा बंद फूड और पैक फूड का भी सेवन नहीं करना चाहिए। बुखार में आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक जैसी ठंडी चीजों और सोडा ड्रिंक, शराब का भी सेवन नहीं करना चाहिए। और आइए अब जानते हैं कि बुखार में किन बातों का रखें ख्याल। यदि आपको बुखार है तो पूरा विश्राम कर सुबह शाम 30 मिनट का श्वासन करें। तेज बुखार होने पर माथे पर ठंडे पानी की पट्टियां रखें। पैरों के तलवों पर लौकी के रस या लौकी के तेल की मालिश करें। रोगी का कमरा स्वच्छ और हवादार रखें और साफ सुथरे कपड़े पहनें। व्यक्तिगत स्वच्छता का पूरा ध्यान रखें। सुबह और शाम को लंबी और गहरी सांस लेने का अभ्यास करें। इसके अलावा बुखार में हमेशा कंबल, गर्म कपड़े में शरीर को लपेट कर ना रखें। तो आज ke video में बस यहीं तक और इस विषय से संबंधित आपके प्रश्नों का स्वागत है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। नमस्कार।
और अगर आपको लगता है कि यह वीडियो किसी के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है तो इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए।